दोस्तों नमस्कार, स्वागत आपका Govt. Bangur College Didwana के यूट्यूब चैनल पे। मैं Chena Ram Mundlia, assistant professor political science. दोस्तों आज के वीडियो में हम पाश्चात्य राजनीतिक विचारक यानी वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में एक महत्वपूर्ण विचारक कार्ल मार्क्स और उसकी विचारधारा मार्क्सवाद का एक प्रमुख सिद्धांत। मुख्यतः हमने पूर्व के वीडियो में मार्क्सवाद के दो प्रमुख सिद्धांतों का अध्ययन किया, जिसमें द्वंद्वात्मक भौतिकवाद तथा इतिहास की आर्थिक या भौतिकवादी व्याख्या। आज इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए हम मार्क्सवाद के दो महत्वपूर्ण सिद्धांतों का अध्ययन करेंगे। नंबर एक वर्ग संघर्ष का सिद्धांत तथा नंबर टू अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। दोस्तों कार्ल मार्क्स के ये या उसकी विचारधारा मार्क्सवाद के ये दो ऐसे महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं जिसमें एक के माध्यम से यानी वर्ग संघर्ष वो मानता है कि अब तक का समस्त मानवीय समाज का जो इतिहास है वो दो विरोधी वर्गों में संघर्ष का परिणाम है और इसी संघर्ष के परिणाम के माध्यम से वो उत्पादन की विधि में बदलाव की बात करता है। इसी के माध्यम से वो जड़ता अर्थात आदिम साम्यवादी समाज से लेकर अंतिम छठी अवस्था अर्थात साम्यवाद की स्थापना की बात करता है। उसके बाद पूंजीवादी व्यवस्था उसकी द्वंद्वात्मक भौतिकवाद में जो वाद है यानी थीसिस है उसको एंटीथीसिस में बदलने के लिए वो बाद में सर्वहारा वर्ग की तानाशाही की बात करेगा। तो ये जो पूंजीवादी व्यवस्था है इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसको पकड़ने के लिए मार्क्स अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत देता है। तो ये अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत वो उन दो मूल्यों के अर्थात एक वस्तु जिसका वास्तविक मूल्य और बाजार में उसका विक्रय मूल्य, इसमें डिफरेंस होता है। इसी डिफरेंस में जो अतिरिक्त मूल्य होगा यानी जो मूल्य का गैप होगा वो पूंजीपति हड़पता है। इसी से पूंजीवाद की उत्पत्ति होती है और इसी से सर्वहारा वर्ग का शोषण होता है। इसलिए मार्क्स ने इन दो महत्वपूर्ण सिद्धांतों का प्रतिपादन किया था। इनका आज के वीडियो में अपन अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं कार्ल मार्क्स या मार्क्सवादी विचारधारा के दो महत्वपूर्ण सिद्धांत, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत एवं अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। वर्ग संघर्ष का सिद्धांत। कार्ल मार्क्स का एक अन्य महत्वपूर्ण सिद्धांत वर्ग संघर्ष का सिद्धांत है।
मार्क्स ने कहा है कि अब तक के समस्त समाजों का जो इतिहास है वो वर्ग संघर्ष का इतिहास रहा है। कुलीन और साधारण व्यक्ति, सरदार एवं सेवक, सभापति, संघपति एवं श्रमिक निरंतर एक दूसरे के विरोध में खड़े रहे हैं। उनमें अबाध गति से संघर्ष जारी है। मार्क्स ने इससे यह निष्कर्ष निकाला है कि आधुनिक काल में पूंजीवाद के विरुद्ध श्रमिक संगठित होकर पूंजीवादी व्यवस्था को समाप्त कर देंगे तथा सर्वहारा वर्ग की तानाशाही स्थापित हो जाएगी। ये न जो मार्क्सवादी विचारधारा का अपने पूर्व के वीडियो के अंदर द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, उसके बाद में इतिहास की आर्थिक क्या क्या और उसके बाद में हम तीसरा महत्वपूर्ण सिद्धांत देखते हैं, वो है वर्ग संघर्ष का सिद्धांत। मार्क्स इसी वर्ग संघर्ष के सिद्धांत के आधार पर वो ये स्पष्ट करता है कि जो मानवीय इतिहास है वो केवल घटनाओं का संयोग नहीं है, अपितु एक सुनिश्चित प्रक्रिया के तहत उसमें बदलाव होता है। उत्पादन की शक्तियों में परिवर्तन के साथ ही इतिहास के अंदर घटनाओं में भी बदलाव आता है। और वो ये कहता है कि उत्पादन शक्तियों में जैसे ही बदलाव आता है तो उसका महत्वपूर्ण कारण ये होता है कि समाज में दो वर्ग होते हैं, उन दोनों वर्गों के बीच में संघर्ष होता है और उसी संघर्ष के फलस्वरूप उत्पादन के साधन और उसके स्वामित्व पर उस स्वामित्व में बदलाव आता है और उसी से अन्य व्यवस्थाओं में भी बदलाव आ जाता है। वर्ग संघर्ष के सिद्धांत की आलोचना। कार्ल मार्क्स का दृष्टिकोण गलत है कि समाज, सामाजिक जीवन का आधार संघर्ष है। वास्तव में सामाजिक जीवन का आधार संघर्ष नहीं अपितु सहयोग है। यदि संघर्ष ही सामाजिक जीवन का आधार होता तो आज समाज इस स्थिति में नहीं पहुंचता जो आधुनिकता में चल रहा है। सेकंड, मार्क्स ने घोषणा की है कि छोटे-छोटे पूंजीपति समाप्त हो जाएंगे, किंतु ऐसा नहीं हुआ। ये पूंजीपति विकसित हुए हैं और यदि वर्ग संघर्ष के कारण से वो मानता है कि सर्वहारा वर्ग की तानाशाही आ जाएगी और पूंजीवाद समाप्त हो जाएगा, ऐसा नहीं हुआ। कार्ल मार्क्स ने समाज में केवल दो ही वर्गों की बात कही है, जबकि आधुनिक युग में दो वर्गों की बात कहना ही बेमानी है, क्योंकि आधुनिक युग में दो वर्गों के बीच में एक महत्वपूर्ण और विशाल मध्यम वर्ग विद्यमान है जिसकी वो उपेक्षा करता है, जबकि father of political science Aristotle यानी अरस्तु भी उस समय इस प्रकार की मध्यम वर्ग की वकालत करता है शासन व्यवस्था के संतुलन के लिए। फिर है मार्क्सवादी विचारधारा का एक अन्य महत्वपूर्ण सिद्धांत, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। ये वही अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत है जिसके आधार पर वो पूंजीवाद के जन्म की बात करता है।
मार्क्स ने अपनी पुस्तक दास कैपिटल, जो मार्क्स की कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो के बाद में दूसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है, उसमें वो अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत की विवेचना करता है। कार्ल मार्क्स की मान्यता है कि पूंजीपति श्रमिकों को उनका उचित पारिश्रमिक न देकर उनके श्रम का संपूर्ण लाभ खुद हड़प लेता है। कार्ल मार्क्स ने माना कि किसी वस्तु का मूल्य इसलिए होता है क्योंकि इसमें मानवीय श्रम लगा होता है। दूसरे शब्दों में वस्तु के मूल्य का निर्धारण, यानी किसी भी वस्तु के मूल्य का निर्धारण जो है वो उसके श्रम से होता है जो उस वस्तु के उत्पादन पर लगाया जाता है। इन मार्क्स का मानना है कि किसी भी वस्तु के मूल्य का निर्धारण उस पर लगाए गए जो श्रम या जो मजदूर ने काम किया और उसको जितना उस कार्य का बदले वेतन दिया गया उसके आधार पर होना चाहिए, जबकि वास्तव में ऐसा होता नहीं है। जिस वस्तु पर यदि अधिक श्रम लगता है तो उसका मूल्य अधिक, और जिस वस्तु के उत्पादन के ऊपर कम श्रम यानी मजदूरों को कम वेतन देना पड़ता है उसका मूल्य भी मार्केट में कम होना चाहिए। इस प्रकार कार्ल मार्क्स का विचार है कि किसी वस्तु का वास्तविक मूल्य वह होता है जो उस वस्तु पर व्यय किए गए श्रम के बराबर होता है, किंतु जब वह वस्तु बाजार में बिकती है तो उसका मूल्य बहुत ऊंचा होता है। उदाहरण के लिए यदि कोई बाल बॉल पेन बनाया जाता है और उस पर रॉ मटेरियल प्लस श्रमिकों को दिया जाने वाला जो मजदूरी है उसकी रेट चौदह रुपये पड़ती है, मार्केट के अंदर वो बीस रुपये में बिकता है, तो जो छः रुपये अतिरिक्त है कार्ल मार्क्स मानता है ये श्रमिकों के श्रम के आधार पर बिका है, इसलिए श्रमिक को मिलना चाहिए, परंतु उत्पादन की प्रणाली पर श्रमिकों का नियंत्रण नहीं है, इसलिए पूंजीपति हड़प लेते हैं और इसी से वो पूंजीपति बनते हैं, जबकि उसके वास्तविक जो हकदार है वो सर्वहारा वर्ग या श्रमिक होना चाहिए। इस प्रकार वस्तु के बाजार मूल्य यानी बाजार में जितने रुपए में बेची जाती है और वास्तविक मूल्य, वास्तविक मूल्य मार्क्स आपको पता ही है, वास्तविक मूल्य उस पर लगने वाले श्रम के आधार पर निर्धारित करता है, जबकि बाजार में ऊंचे मूल्य पर बेची जाती है तो इसके अंतर को पूंजीपति हड़प लेता है। और मार्क्स की दृष्टि में जो धन पूंजीपति द्वारा अपने पास रख लिया गया वही धन अतिरिक्त मूल्य है। मार्क्स खुद परिभाषा देता है, ये दो मूल्यों के बीच का अंतर है जिसे श्रमिक पैदा करता है और जिसे वो श्रमिक वास्तव में प्राप्त करता है। ये ध्यान रखना, दो मूल्यों के बीच का अंतर जिसे श्रमिक पैदा करता है, अर्थात उस वस्तु के उत्पादन में जो श्रम लगा उसको जो वेतन दिया गया वो वास्तविक मूल्य है, परंतु बाजार में ऊंचे मूल्य पर बेची जाती है वो बाजार मूल्य है, और जो ये गैप रहेगा वो गैप पूंजीपति हड़प लेता है। जबकि कार्ल मार्क्स मानता है कि वास्तव में जो उत्पादन के साधनों पर श्रमिकों का नियंत्रण होगा तो ये मूल्य श्रमिकों को मिलना चाहिए, और यही पूंजीवाद की उत्पत्ति का वो महत्वपूर्ण यहाँ से कारण ढूंढता है। इस प्रकार वास्तविक मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर ही अतिरिक्त मूल्य है। इस संबंध में कार्ल मार्क्स ने लिखा है कि ये वह मूल्य है जिसे पूंजीपति श्रमिकों के खून पसीने की कमाई पर पतकर यानी टोल टैक्स के रूप में वसूल करता है। अतिरिक्त मूल्य के सिद्धांत की आलोचना। कार्ल मार्क्स ने उत्पादन का एकमात्र साधन श्रम को माना है, जबकि ये सर्वविदित है कि श्रम के अतिरिक्त भूमि, पूंजी, संगठन, उद्यम भी महत्वपूर्ण साधन है। उत्पादन के अन्य भी साधन है, केवल श्रमिकों की श्रम लगने से ही कोई वस्तु का उत्पादन नहीं होता। उत्पादित वस्तु द्वारा प्राप्त लाभ को इन सभी साधनों पर वितरित किया जाना चाहिए, जो कि मार्क्स नहीं करता है। कार्ल मार्क्स केवल शारीरिक श्रम को महत्व देता है, मानसिक श्रम को नहीं। पूंजीपति अतिरिक्त मूल्य का प्रयोग मशीन लगाने, अन्य साधनों के उपयोग में करता है, किंतु वह ये भी कहता है कि मशीनों और कच्चे माल से कोई अतिरिक्त मूल्य प्राप्त नहीं होता, ये तो श्रमिकों के श्रम से प्राप्त होता है। मार्क्स के दोनों विचार परस्पर विरोधी आ रहे हैं। इस प्रकार आज के वीडियो में अपन ने मार्क्सवादी विचारधारा के दो महत्वपूर्ण सिद्धांत देखे, एक वर्ग संघर्ष का सिद्धांत और दूसरा अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। ये वो दोनों ही सिद्धांत हैं जिसमें एक में कार्ल मार्क्स अर्थात वर्ग संघर्ष के माध्यम से वो उत्पादन प्रणालियों के बदलने की बात करता है, वहीं दूसरी ओर अतिरिक्त मूल्य के माध्यम से वो पूंजीवाद की जो जड़ है उसको स्पष्ट करता है कि किस प्रकार से पूंजीवाद का उदय होता है और उसके बाद के जो थ्योरीज उसकी है उसके माध्यम से वो पूंजीवाद की समाप्ति एवं साम्यवाद की स्थापना का व्यवहारिक मार्ग बताएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।